जो नूर मुकदम केस है जिसको बड़ा बूटली मर्डर किया गया है तो सबसे पहले तो जो इसकी हकीकत है वो यही है कि यह जो नूर मुकदम है यह जाहर जो लड़का है जिसने उसको मर्डर किया है जो ही पुलीस को इतला मिली कि इस तरह का मर्डर हुआ है तो पुलीस फोरी बगएर कोई टाइम जाया किये फोरी रिस्पॉंड कर गई और पुलीस ने जो कल्प्रिट है जाहर उसको फोरी मोके से गिरिफतार किया और इसके बाद क्राइम सीन को पूरा कवर करके जो हमारी नेशनल फरेंजिक साइंस अजन्सी है उसकी कलेक्शन की जो फरेंजिक एविडेंस हैं वहाँ से कलेक्ट किया और इस तरह हमने पूरी कोशिश की है कि इसमें कोई नट असिंगल बिट आफ एविडेंस कोई डिस्ट्रॉय ना हो ताके कल को जो ट्राइल स्टेज पर है किसी को कोई अंड्यू फेवर ना मिल सके इस हवाले से मुल्जिम हमारे पास गिरफतार है जो एग्रीवड फैमिली है उसको आईजी साब ने भी विजट किया आईजी साब ने खुद क्राइम सीन को विजट किया और तमाम अफसरान जो हैं वो इस पर लगे हुए और आईजी साब ने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम भी इसमें कॉंस्टिट्यूट की जैसका हैड एस एस पी इन्वेस्टिगेशन या आज मैं आपके सामने बेटा हूँ हूँ और साथ में एस पी हैं एस पी सिटी और एस पी कौसार और जो कंसर्ण आईउ है इसकी एक स्पेशल टीम इसलिए बनाई कि ये केस हमारे लिए बहुत ही ज्यादा अहमियत का हमिल है और सोशल मीडिया पर भी इसके हवाले से कुछ बलब कुछ मिस कंसेशन्स हैं कुछ कंफ हैं वो भी हो चुकी हैं तो इसमें मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि हम एग्रीवट फैमली के साथ कड़े हैं हम उनके सपोर्ट में कड़े हैं और उनको हर तरह का इंसाफ दिलाना हमारा फर्ज है हमारी जिमदारी है तो इस हवाले से उनको ना किसी फिकर की जरूरत है औ भाई जी साहब ने भी उनको इंशोर कराई वहां उनके गर जाके उनको बताके कि जी हम आपके साथ करें हैं मुल्जम हमारे पास है तो ही इस अंडर एरेस्ट और उनसे तफ्तीश हो रही है जिनियर सहाफी शफिक कुरेशी के जेरे सतारत जोड़ा शेहरों से शाया होने वाला पहला मुकमल मुकामी अखबार रोजनामा 99 News जिसमें मुकामी खबरों के इलावा शामिल होती हैं तमाम कौमी और बैनल अक्वामी खबरें दोरे जदीद के तकाजों के एन मताबिक आज ही अपने हॉकर से इसकी कॉफिक बुक करवाएं या विजिट करें www.99news.net